आज की ख्लास में देखेंगे, sufficient conditions for monotonicity. यानि कि किसी function की increasing और decreasing होने के लिए, जो sufficient condition है, उनको हम लोग देखेंगे. ठीक है? monotonic function मैंने बताया था ना, कि monotonic function वैसे functions, या तो function increasing हो, या तो decreasing हो. तो यहाँ पर वही हम लोग यहाँ पर दिया है कि sufficient condition for monotonicity देखिए क्या है sufficient condition Let f be a differentiable real function defined on the open interval ab अच्छा यह function जो है f यह क्या है open interval ab पर क्या है जी differentiable है अच्छा इसमें यह भी लिसकते हैं इसमें तो अगर यह differentiable है तो continuous होगा ही लेंचाओ तो इसमें लिसकते हो कि and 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 continuous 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 और closed interval interval closed interval यह भी यह भी इसमें दे सकते हैं ठीक है चलिए यानि कहने का मतलब है जिरी मैं इस function को लेकर आपर समझाता हूँ ठीक है function का graph लेकर ठीक है चलिए ध्यान से देखिएगा x x dash y और नीचे मैं यहां लेता हूँ y dash उसी तरह से यहां पर लेता हूँ x और यहां पर x dash यहां हो जाएगा y और यहां नीचे मैं लेता हूँ y dash ठीक है अब इसके बार देखिए मैं एक function का graph कुछ इस तरह से यहां बना देता हूँ ठीक है दूसरा हम लोग function का graph कुछ इस तरह से हाँ देखि लेता है ठीक है हमारे पास क्या करा है कि function f जो है differentiable है real function defined on the open interval a b अच्छा open interval a b पे चलिए मैं यहां पर a और यहां पर b लेता हूँ उसी तरह से इसमें भी देखिए a यहां लेता हूँ b यहां लेता हूँ तो अब आप a से b के बीच में देखिए a से b के बीच में देखिए इस function में ध्यान से देखिए इस function के अंदर a से b के बीच के किसी भी value पे अगर आप चाहोगे तो इस के इस के उपर इस curve के उपर a से b के बीच के किसी भी point पर की सकते हैं इसके बीच के किसी भी point पर इसका मतलब कि ये function differentiable होगा differentiable होगा और a से b के बीच और a और b पर भी ये कहीं पे भी break नहीं किया है function इसलिए continuous भी होगा यानि कि ये function continuous है और differentiable दोनों है continuous भी है और differentiable दोनों है सेम उसी तरह से यहां पर देख सकते हैं कि A से B के बीच कि A से B के बीच किसी भी पॉइंट पर आप चाह होते इस पर आरहानी से टेंजन की सकते हैं यह कहीं पर भी ब्रेक नहीं किये इसलिए यह continuous है close interval AB पर चलिए तो पहला कंडिशन क्या करा कि if f-x is greater than 0 f-x होता क्या है यानि कि जैसे अगर माल जे y को to f-x function दिया है कि आप इसको differentiate करते हों with respect to x तो यहां से जो dy by dx आता है वो होता है f-x और f-x है क्या slope of tangent tangent का slope है तो देखिए अगर माल जे a से b के बीच में a से b के बीच में देखिए x कैसे बिलोंग कर रहा f-x is greater than 0 for all x belongs to a to b यानि a से b के बीच में कोई भी point हो सकता है तो उस पर अगर आप सोचो a से b के किसी भी point पर अगर आप यहां tangent खीशते हो तो tangent का slope जो होगा यह देखिए angle कितना है 90 से less than है तो जब 90 से less than है तो 10 90 से अगर less than होगा वालो 45 हो 30 degree हो 15 degree हो तो यह क्या है पोजिटिव हीने value हैगा यानि कि f-x क्या होगा 0 से greater होगा दिख रहा ना जी f-x 0 से greater होगा तो यह पर f-x 0 से greater दिख रहा है तो क्या इस function को देखने से नहीं लग रहा कि यह a to b के इस interval के 20 यह function increasing है देखिए यह जैसे जैसे एक value increase करेंगे function का graph यह उसी तरह से ऊपर जाते जा रहा है यानि कि x का value increase करने पर y का भी value increase कर रहा है तो हमें graph से ऐसे देख के पता सला है कि f-x 0 से greater है यानि कि slope of tangent 0 से greater है तो यानि function का function जो होगा वो increasing होगा क्योंकि उसका graph देख लिजिए यहां देख से पता सला है कि a से b के विज़ में ही जब value बहड़ है तो यह function का graph भी उसी तरह से उपर की तरह पूट रहा है यह function क्या हो जाएगा increasing होगा जाब f-x 0 से greater होगा अच्छा यहां पर देखिए a से b के बीच के किसी भी point पर अगर यहां पर और माल जिए कोई tangent खीचते हैं तो यहां जब tangent आप खीचेंगे तो समझेए यहां पर जो angle बनेगा वो angle क्या होगा 90 से greater होगा 90 से greater होगा तो 10 90 से greater यहां 105 हुआ 10 135 हुए यह सब वैलू जब होगे तो इसका value निगेटिव होगा 90 से greater में यह second quarter में 10 निगेटिव होता है ठीक है तो यानि कि f-x यहां पर क्या है 0 से लेज़ेन हैं हम नों tangent के लिए किसी line के tangent के लिए जानते है न 10 theta इस और किसी line के slope के लिए ना format 10 theta तो यह slope of tangent के लिए यहां पर देख रहे हैं कि यह 0 से 0 से लेस देन आ जा रहा है क्योंकि हम जानते हैं कि ठीटा के वल्डिस इस डिक्रीजिंग नहीं कर रहा है इसको हम लोग प्रूब करके देखते हैं अचा चाहो तो हम लोग इसमें एक और कंडिशन जोड़ सकते हैं क्या जोड़ सकते हैं कि अगर f if f dash x if f dash x is equal to 0 for all x belongs to a b then f x is a constant function constant function f x क्या हो जागा constant function हो जागा यह एक condition जोड़ देते हैं इसे नहीं भी जोड़ेंगे तो कोई दिक्कत इसमें नहीं है चलिए एके करके इनको प्रूब करके यहां पर देखते हैं ठीक हैं हम लोग इसका यहां पर प्रूफ देखते हैं रहते कि let x1 x2 belongs to किसे open interval a b open interval a b open interval a b open interval a b नदिया है जिहां such that such that x2 is greater than x1 अच्छा पहला में देखी क्या दिया है हमार पास given क्या है इसमें given है कि f-x जो है ना 0 से greater है in x belongs to a to b या for all कर देते हैं all x belongs to open interval a b चलिए इसके बाद लेखें यहां पहली सकते हैं कि और x2 greater है चलिएं there exists there exists at least one c जापे c क्या होगा x1 और x2 के बीच में like करेगा such that such that such that तो क्या हो जाएगा mean value theorem से f-x2 minus f-x1 by x2 minus x1 equal to f-c हम लों जानते है ना जी जब function differentiable हो गया continuous भी हो गया तो यहां पर उस mean value theorem से देख सकते हैं कि x1 और x2 के बीच में एक ऐसा value c मिलेगा जो x1 और x2 के बीच में like करेगा such that यहीं ना होता है mean value theorem यह mean value theorem से ही होगा चलिए अब इसके बाद यह दे जाते हैं उधर तो f-x2 minus f-x1 equal to 2 में आ जाएगा x2 minus का x1 into में f-c चलिए अब देखिए इसके बाद हमारे पास उपर जो दिया हुआ है कि f-c0 से greater है f-c0 से greater है f-x0 से greater है f-c भी तो 0 से greater हो जागा ना जी 0 से greater हो जागा और x2 greater है x1 से x2 x1 से greater है तो आप ऐसे भी लिसकते हैं कि x2 minus x1 भी greater than 0 हो जाएगा तो यह भी 0 से greater यह भी 0 से greater तो दोनों का product भी 0 से greater हो जागा कि नहीं यानि f-c2 minus f-c1 is greater than 0 यानि कि आ जाएगा f-c2 is greater than f-c1 इसको इधर लेके चला है तो हमने यह पने दिखा दिया कि नहीं f-c2 f-c1 से greater हो जा रहा तो यहाँ पहली सकते हैं कि for all x1 x2 belongs to open interval a,b यहाँ पहली सकते हैं कि therefore f-c is strictly increasing function on open interval a,b ठीक है ऐसे ले सकते हैं तो यह अब उसके बाद देखते हैं हम लोग second वाले के लिए दाप सकते हैं given है हमारे पास कि f-c2 जो है ना 0 से less than in interval a,b यह for all x belongs to a,b ऐसे कह सकते हैं तो यहाँ पर फिर लिख सकते हैं वही by mean value theorem for f-c in interval close interval x1 x2 they are exist या open interval भी ले सकते हैं कोई दिख करते हैं they are exist c, they are exist c, open interval ही लेना चाहिए ठीक है they are exist c, यह पर क्या होगा? x1 से x2 के बीच में like करेगा such that such that such that such that fx2 minus fx1 by x2 minus x1 x1 equal to f-c c, अब देखते हैं आपे, उपर दिया है कि f-c 0 से लेहगन है अच्छा और x2 is greater than x1 या फिर आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं और में कि x2 minus x1 is greater than 0, तो देखिए क्या हुआ? fx2 minus fx1 equal to x2 minus x1 और इन टू में f-c, fx2 minus fx1 equal to देखिए यहाँ पर अब यहाँ पर यह देखिए, इसको समझ लेजी, equal नहीं देखिए यह 0 से greater है और यह 0 से लेज़ देखिए तो positive, negative, multiply होगा तो negative है यानिकि 0 से लेज़ देना जागा है कि नहीं? यहाँ से हो जागा कि fx2 is less than fx1 for all x1 x2 belongs to open interval a, b, ठीक है? अब इसके बाद देखिए यानि हमने उसका उल्टा यहाँ पर दिखा दिया तो लिख सकते हैं यहाँ पर, therefore fx is strictly decreasing in open interval a, b, ठीक है? for all x belongs to open interval a, b, ठीक है? चलिए अब इसके बाद देखते हैं तो यह पर फिर वही by mean value theorem, ठीम वही चीज़ लेरो रहाँ fx2 उपर लिए है न, minus का fx1 equal to x2 minus का x1 into में f' c तो f' c 0 है, तो fx2 minus का fx1 equal to में यह 0 हो जागा, क्यों? क्योंकि f' c 0 है चलिए, तो यहाँ से इसको उधर भेश देंगे, तो fx2 किसके equal हो जागा? fx1 के ठीक है, fx1 के equal हो जागा, तो जब equal हो जागा, for all x1, x2 belongs to open interval a, b तो यहाँ पहली सकते हैं कि therefore, f is a constant function, constant function on open interval a, b clear है, समझ गए? चलिए, चलिए, अब monotonic function से लेटर ही, एक corollary दिया हो, इसको समझ लेते हैं let fx be a function defined on open interval a, b, यह function कैसा है? continuous भी है और differentiable है, continuous होगा, close interval a, b differentiable है, open interval, defined है तो यह चीज होगा ही, पहला देखिए, कि if f dash x 0 से greater है, for all x belongs to a, b, ठीक है, अगर f dash x 0 से greater है, तो 0 से greater है, तो पता ही है कि 0 से greater होगा, toistically increasing function होगा, फिर क्या है रहा है, कि except for a finite number of point, f dash x equal to 0, then fx is increasing on open interval a, b, देखिए, क्या कहा रहा है, कि finite number of point है, where f dash x equal to 0, f dash x equal to 0 करेंगे, तो वहांसे x के जो आएंगे, हमें क्या मिलेंगे, वो points मिलेंगे, वहांसे कुछ points मिलेंगे, critical points मिलेंगे, और वो critical points मिलेंगे, और then fx is increasing on open interval a, b, उसी तरह कहा रहा है, कि f dash x is less than 0 होगा, तो for all x belongs to a, b, except for a finite number of point, finite number of point, where f dash x equal to 0, than fx is decreasing on open interval, कहने का मतलब क्या है, कि a से b के बीच इस interval में, जब function का derivative निकालेंगे, तो f dash x 0 से greater होगा, बट कुछ condition में f dash x 0 से equal भी हो सकता है, 0 के equal भी हो सकता है, कैसे, जैसे समझे, माल लिजे कोई graph बनाते हैं, समझे आपके, कोई function का graph इस तरह से होगा, तो इस point पर, जैसे a से b के बीच में आपके point देख रहा है, एक ऐसा point मिलेगा, इस point पर f dash x क्या होगा, यानिकि slope of tangent क्य होगा, तो 0 होगा, क्योंकि इस condition में, ये x axis के parallel होगा, इसलिए slope of tangent 0 हो जाएगा, तो वही क्या रहा है, क्या रहा है, कि f dash x is greater than 0 for all x belongs to a b, except for finite number of points where f dash x is equal to 0, यानिकि जहां पर f dash x 0 के equal हो, उसको छोड़ कर function क्या होगा, increasing, उसी तरह से decreasing के लिए कह रहा है, समझे ना बात को, तो इसका कोई खास use नहीं है, बस समझाने के लिए मैंने आपको बता दिया, हम लोग पीछे जो दो theorem देखे हैं, उन्हीं क्या use हम लोग exercise में करने वाले हैं, करना क्या होगा, हमारे पर जो function दिया होगा, उसको differentiate करके, dy by ds उसका derivative f dash x निकालेंगे, और फिर f dash x के लिए हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे कि वो 0 से greater हो रहा, या less than हो रहा, है ना, ये चीज़, तो उसको check करने के लिए हमें क्या करना होगा, कि f dash x equal to 0 करके, हम लोग यहां से कुछ ऐसे points निकाल लेंगे, जैसे माल जिए इ इधर, जो भी इनके बीच के हम लोग क्या करेंगे, values पे f dash x का sign change, चेक कर लेंगे, या कहा negative हो रहा था, positive हो रहा, कहा negative हो रहा, तो जा positive हो रहा, इंक्रीजिंग हो जाएगा, निक्रीजिंग हो जाएगा, तो simple है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, इसमें, जैसे माल आज आज आपके पास कोई question दिया है, fx equal to में दे दिया हो, minus का x square, minus का 2x plus का 15, सबसे पहले आप इसे differentiate करिए with respect to x, यहां से आपका f dash x क्या मिलेगा, आ जाएगा minus का 2x minus का 2, अब इसके बाद क्या करते है, f dash x equal to 0 करके, यहाँ पे हमनों critical points निकालेंगे, minus 2x minus 2 equal to में 0, या यहाँ पे हमनों देखेंगे, sine scheme for f dash x, f dash x के लिए sine scheme क्या होगा, हमें यहाँ पर यह जो एक ही value लेगा ना, जिस पर इस पर क्या होगा, slope f dash x जो होगा 0 के एक उपर होगा, इधर minus infinity, इधर plus infinity, और यहाँ एक ही point मिला है, इस point को critical point कहा देंगे, तो इस point के इधर के value पे, य या तो function increasing होगा, या decreasing होगा, या इसके इधर के point पे, सब पे increasing है, decreasing होगा, तो इसलिए आम लोग यह critical point यहाँ निकाल देखेंगे, तो इसके इधर कोई भी वेलोक हो, जैसे minus 2 ही रख देते हैं, ठीक है, f dash x में, f dash x में यहाँ पे minus का, minus का 1 ही रख देते हैं, minus 1 से इधर, sorry यह minus 2 ही रख देते हैं, तो minus 2 रखेंगे, तो देखो, minus 2 रखेंगे, minus 2 रखेंगे, plus का 4, 4 में से 2 गया, 2 आ जाएगा, यानि कि positive हो जाएगा, इसके इधर कोई भी point इसमें f dash x क्या होगा, positive होगा, इसके इधर जैसे अगर कोई भी रखेंगे, तो यहाँ f dash x क्या हैगा, negative in minus infinity to minus 1, so f x is increasing on minus infinity to minus 1, ठीक है, और दूसरा देखिए, यहाँ पर negative में हो रहा, f dash x is less than 0 in interval minus 1 to infinity के बीच, तो यहाँ पर लिसकते हैं, so f x is decreasing on minus 1 to infinity, समझ गया, तो इस तरीके से आप differentiate करेंगे, f dash x को 0 करके, हैं पर points निकाल लेंगे, उन्हें points को एक line लेकर देखिए, उसके बीच में जो भी interval होगे, उन सब पे, हम लोग f dash x को शेक करेंगे, और पोजिटिव होगा, negative होगा, पता चल जागा, अगर positive होता है, जिस पे, तो उस interval पे increasing हो जागा, जिस पे negative होगा, उस प छबरा, दूसरा है आपके पास, भारती भावन, रवीकांत सर, रवीकांत सर, और तीसरा चनल है, रवीकांत सर, और डी सर्मा सलुचन, तीनोच चनल को सस्क्राइब कर लेंगे, एससे लेक्री वीडियो के लिए सीधे description में, इस से लेक्र नोट्स के लिए Google पे जाकर सर्श करेंगे www.ravikant.in और यहां जाकर आप सभी क्लासेश के नोट्स उनके PDF को डाउलोड कर सकते पर सकते उनसागा मर फेस्बूक पर जाकर पाथफ़ेंडे क्लासेश अप्रा को लाइक और फोलो करना नहीं गोलेंगे थैंक्स पर वाचिंग न वीडियो कमेंट करके